Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
रेडियो खांची में आप सबका स्वागत है। मैं प्रज्ञा गुप्ता, सहायक प्राध्यापक, स्नातकोत्तर हिंदी विभाग, रांची वीमेंस कॉलेज। मैं आज आप सबसे आदिवासी विमर्श पर चर्चा करूँगी। आदिवासी विमर्श स्नातकोत्तर द्वितीय सेमेस्टर के पाठ्यक्रम में सम्मिलित है। अस्मिता को लेकर हिंदी साहित्य में जितने भी विमर्श हैं, वे सभी समाज में बराबरी के हक के मद्देनजर हैं। चाहे वो दलित विमर्श हो, स्त्री विमर्श हो, आदिवासी विमर्श हो, किसान विमर्श हो या किन्नर विमर्श हो। यह सच है कि विभिन्न प्रकार की अस्मिताएँ सत्ता में बराबरी का हक चाहती हैं, लेकिन इसका सूक्ष्म पहलू यह भी है कि अस्मिताएँ मानसिकता को लेकर बराबरी चाहती हैं और स्त्री विमर्श, दलित विमर्श, आदिवासी विमर्श तीनों की शुरुआत के मूल में भी यही है, जहाँ दलित, स्त्री और आदिवासी समाज की मुख्य धारा में शामिल रहना चाहते हैं और दूसरों से दोयम दर्जे की मानसिकता की अपेक्षा नहीं रखते। दरअसल आदिवासी विमर्श बीसवीं सदी के अंतिम दशकों में शुरू हुआ अस्मितामूलक विमर्श है। इसके केंद्र में आदिवासियों के जल, जंगल, ज़मीन और जीवन की चिंताएँ हैं। दरअसल बहुराष्ट्रीय एवं देशी कंपनियों ने आदिवासी समाज को उनके जल, जंगल और ज़मीन से बेदखल किया। इससे विस्थापन के साथ साथ बहुत सारी समस्याएँ उत्पन्न हुई, जिसने आदिवासी समाज को आज बदहाल कर रखा है। अगर हम देखें कि आज़ादी के इतने वर्षों के बाद भी आदिवासियों की स्थिति में खास सुधार नहीं आया है। वे आज भी अपने अधिकार एवं अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। दरअसल आदिवासी समाज जल, जंगल एवं ज़मीन के साथ जुड़कर न सिर्फ़ अपना बल्कि विश्व अस्तित्व की रक्षा के लिए भी संघर्ष कर रहे हैं। आज के दौर में स्त्री विमर्श, दलित विमर्श एवं आदिवासी विमर्श तीनों प्रमुख हैं, लेकिन स्त्री विमर्श दलित विमर्श की अपेक्षा आदिवासी विमर्श थोड़ा अलग है। औरत ही औरत के दुख को समझ सकती है, यह कहकर स्त्री संवेदना को एक खेमे में लाने का भरसक प्रयास किया गया स्त्री विमर्श में। जहाँ तक दलित विमर्श की बात है, वहाँ सहानुभूति बनाम स्वानुभूति का मामला बन जाता है। दलित साहित्य लेखन में स्वानुभूति का पलड़ा सहानुभूति की अपेक्षा भारी है। रही बात आदिवासी विमर्श की, तो उपर्युक्त दोनों विमर्शों की अपेक्षा यह थोड़ा विशिष्ट एवं अलग है, क्योंकि न तो यहाँ जेंडर का मामला है, न तो स्वानुभूति बनाम सहानुभूति की लड़ाई है। आदिवासी विमर्श में प्रकृति जुड़ा हुआ है और प्रकृति में ही पूरे मानव समाज का उत्स निहित है।
फिर भी हम यह देखने की कोशिश करेंगे कि आदिवासी साहित्य किसे कहेंगे। कुछ आदिवासी साहित्यकारों व लेखकों ने आदिवासी साहित्य को कई प्रकार से परिभाषित किया है। कुछ परिभाषाएँ आपके समक्ष प्रस्तुत हैं। प्रसिद्ध मराठी आदिवासी साहित्यकार डॉक्टर विनायक तुमराम कहते हैं, आदिवासी साहित्य वन संस्कृति से संबंधित साहित्य है। आदिवासी साहित्य वन जंगलों में रहने वाले उन वंचितों का साहित्य है जिनके प्रश्नों का अतीत में कभी उत्तर ही नहीं दिया गया। यह ऐसे दुर्लक्षितों का साहित्य है जिनके आक्रोश पर मुख्य धारा की समाज व्यवस्था ने कान ही नहीं धरे। यह गिरी कंदराओं में रहने वाले अन्यायग्रस्तों का क्रांति साहित्य है। सदियों से जारी क्रूर और कठोर न्याय व्यवस्था ने जिनकी सैकड़ों पीढ़ियों को आजीवन वनवास दिया, उस आदिम समूह का मुक्ति साहित्य है आदिवासी साहित्य। वन वनवासियों का शत जीवन जिस संस्कृति की गोद में छुपा रहा, उसी संस्कृति के प्राचीन इतिहास की खोज है यह साहित्य। आदिवासी साहित्य इस भूमि से प्रसूत आदिम वेदना तथा अनुभव का शब्द रूप है। प्रसिद्ध आदिवासी एक्टिविस्ट व कवित्री रमणिका गुप्ता कहती हैं, मैं आदिवासी साहित्य उसी को मानती हूँ जो आदिवासियों ने लिखा और भोगा है। उसे आदिवासी समस्याओं, सांस्कृतिक, राजनीतिक व आर्थिक स्थितियों तथा उनकी जीवन शैली पर आधारित होना चाहिए। अर्थात आदिवासियों द्वारा आदिवासियों के लिए आदिवासियों पर लिखा गया साहित्य आदिवासी साहित्य कहलाता है। वैसे जो आदिवासी समर्थक साहित्य के रचनाकार होते हैं, वे भी आदिवासियों की समस्याओं के हल हेतु कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होते हैं, ऐसा रमणिका गुप्ता का मानना है। आदिवासी कथाकार रूपलाल बेदिया के अनुसार अगर आदिवासी विषय, दर्शन, संस्कृति के अनुकूल साहित्य गैर आदिवासी लेखक भी लिखते हैं तो उसे आदिवासी साहित्य मानना चाहिए। उनका कहना है, हमारी वाचिक परंपरा में जो समृद्ध साहित्य है उससे बाहरी समाज के लेखक परिचित नहीं हैं, उन्हें लिखित रूप में सामने लाने की जरूरत है। प्रोफेसर वेंकटेश आजाम कहते हैं, जो आदिवासी जीवन से प्रेरणा लेकर लिखा हुआ है वह आदिवासी साहित्य है। इस तरह से आदिवासी साहित्य के बारे में कई विचारधाराएं हैं, लेकिन तीन तरह की विचारधाराएं प्रमुख हैं जो आपके समक्ष प्रस्तुत है। पहले प्रकार की विचारधारा के अनुसार आदिवासी विषय पर लिखा गया साहित्य आदिवासी साहित्य है। यह अवधारणा कई गैर आदिवासी लेखकों की भी है।
दूसरी धारणा है आदिवासियों द्वारा लिखा गया साहित्य आदिवासी साहित्य है। इस अवधारणा से संबंधित साहित्यकार जन्मना एवं स्वानुभूति के आधार पर आदिवासियों द्वारा लिखे गए साहित्य को आदिवासी साहित्य मानते हैं। तीसरी प्रकार की धारणा है आदिवासियत, अर्थात आदिवासी दर्शन के तत्वों वाला साहित्य ही आदिवासी साहित्य है। इस अवधारणा को आदिवासी साहित्य की परिभाषा के नज़दीक माना जा सकता है। इन परिभाषाओं के आधार पर निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि जिसमें आदिवासी दर्शन हो, वही सच्चे मायनों में आदिवासी साहित्य कहा जा सकता है। आदिवासी साहित्य जीवनवादी साहित्य है। आदिम समूहों में वर्ग रहित, भेदभाव रहित, जाति रहित समाज व्यवस्था करना ही आदिवासी साहित्य का उद्देश्य है। आदिवासी साहित्य की बुनियादी शर्त उसमें आदिवासी दर्शन के तत्वों का होना है। अब सवाल यह उठता है कि आदिवासी दर्शन का स्वरूप क्या है। हम कह सकते हैं कि आदिवासियों के जीवन व समाज से संबंधित प्रत्येक विशेषता, परंपराएँ, जैसे प्रकृति के सानिध्य में रहना, मानवेतर प्राणी जगत के साथ सह अस्तित्व, सामूहिकता, सहभागिता, जीवन शैली, उनकी समस्याएँ, स्वतंत्रता, जल जंगल जमीन, उनकी मातृभाषा, उनकी लोक कथाएँ, मुहावरे, मिथक, ये सब आदिवासी दर्शन के अंतर्गत आएँगे। जल जंगल जमीन आदिवासियों के मूल आधार हैं और आदिवासी साहित्य के मूल तत्व भी यही होने चाहिए। इन तत्वों के आधिकारिक अनुभव के साथ जो साहित्य लिखा जा रहा है उसे हम आदिवासी साहित्य कह सकते हैं। मेरा मानना है कि आदिवासी साहित्य कोई भी लिख सकता है, बशर्ते उसमें आदिवासी जीवन दर्शन हो। फिर भी आज भारत की कई भाषाओं में आदिवासी रचनाकार लेखनरत हैं। इनमें महाराष्ट्र के वाह सोनवणे, भुजंग मेश्राम, लक्ष्मण गायकवाड़, झारखंड में रोज केरकेट्टा, महादेव टोप्पो, निर्मला पुतुल, अनुज लुगुन, जसिंता केरकेट्टा, छत्तीसगढ़ में के आर शाह, राजस्थान में Hariram Meena, doctor Ramesh Chandra Meena, professor Hemraj Meena, doctor Janak Singh Meena आदि अनेक आदिवासी कवि लेखक हैं जो आदिवासी जीवन को रचनाओं में स्थान दे रहे हैं। यदि हम हिंदी साहित्य में देखें तो प्रेमचंद के दौर में उनकी कहानी सदगति और गोदान में मेहता के प्रसंग में आदिवासी जीवन थोड़ा सा वर्णित है। फिर भी यदि हम कहें कि सही अर्थों में आदिवासी जीवन की समस्याएँ हिंदी साहित्य में स्वातंत्रोत्तर रचनाओं में देखी जा सकती हैं।
उपन्यास के क्षेत्र में लें तो स्वातंत्र्योत्तर हिंदी उपन्यास में कई रचनाकारों ने आदिवासी जीवन केंद्रित उपन्यास लिखे हैं, जिनमें प्रमुख हैं राजेंद्र अवस्थी के जंगल के फूल, जाने कितनी आँखें, सूरज की छांव, शानी का शालीनों का द्वीप, शिव प्रसाद सिंह का शैलुष, राकेश वत्स का जंगल के आसपास, हिमांशु जोशी का कगार की आग, मनमोहन पाठक का गगन घटा गहरानी, संजीव का धार, जंगल जहाँ शुरू होता है और पैर तले दूब, मृणाल पांडे का देवी, मैत्रेयी पुष्पा का अल्मा कबूतरी, धुनी तपे तीर, हरिराम मीणा का तेजिंदर सिंह का काला पादरी, पुन्नी सिंह का सहरांत, श्री प्रकाश मिश्र का जहाँ बाँस फूलते हैं और रूपतल्ली की कथा, गुरुदत्त का वनवासी, रणेंद्र का ग्लोबल गाँव का देता और गायब होता देश, राकेश कुमार सिंह का जो इतिहास में नहीं है, महुआ मांझी का मरंगोड़ा नीलकंठ हुआ। तो इन कृतियों का योगदान आदिवासी जीवन को चित्रित करने में उल्लेखनीय है। संजीव के उपन्यासों में हम देखें तो आदिवासी समाज का चित्रण मिलता है। संजीव के पांव तले की दूब उपन्यास का सुदीप्त आदिवासियों की भलाई के लिए प्रयास करता है। इस उपन्यास में आदिवासी जीवन से संबंधित कई समस्याएँ चित्रित हैं। मैत्रेयी पुष्पा का उपन्यास अल्मा कबूतरी एक महत्वपूर्ण उपन्यास है। इस उपन्यास में 18 अध्यायों में कथा वर्णित है, जिसमें, जिसके केंद्र में बुंदेलखंड की कबूतरा नामक आदिवासी जाति है। इस उपन्यास में जनजातीय समाज की अस्मिता खोने या कुचलने के संकेत मिलते हैं। लेखिका ने इसमें जनजातीय समाज से पाठकों को रूबरू करवाया है। जनजातीय समाज अपने अधिकारों, अपने वजूद के लिए संघर्षशील है। आरक्षण जैसी सुविधा के चलते एक पात्र है राम सिंह, जिसे व्यवस्था में जगह मिल जाती है, फिर भी जातीय पहचान के चलते वह उपेक्षा और तिरस्कार भरी नज़रों का शिकार होता है। तो इस तरह की कई बातें इस उपन्यास में चित्रित हैं जो हमें आदिवासी समाज पर सोचने को मजबूर करती हैं। हिंदी आदिवासी उपन्यास को समृद्ध करने में रचनाकार वीरेंद्र जैन का भी योगदान महत्वपूर्ण है। इन्होंने आदिवासी जनता की पीड़ा यातना को रेखांकित किया। ये यथार्थवादी रचनाकार हैं। वीरेंद्र जैन ने अपने उपन्यास पार और डूब में आदिवासी जीवन को स्थान दिया। सर्वविदित है कि हमारे देश में आदिवासियों की मुख्य समस्या विस्थापन की है। वे आज वे आज भी अपने घर, अपनी जन्मभूमि से खदेड़े जा रहे हैं, पर इसका तरीका बदला है। आज विकास के नाम पर इनके घरों को उजाड़ा जा रहा है और विडंबना यह है कि यह सब विकास के नाम पर हो रहा है।
जंगलों को काटकर सड़कें निकाली जा रही हैं, नदियों को पाट कर बांधों का निर्माण हो रहा है, जमीनों पर बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ या मिल का निर्माण हो रहा है। वीरेंद्र जैन लिखित पार उपन्यास में आदिवासी समाज की विस्थापन की समस्या को केंद्रीय विषय बनाया गया है। इनके डूब उपन्यास में लेखक की जो मर्मस्पर्शी अमूर्त पीड़ा है, वही मूर्त रूप धारण करके आई है। लेखक की जन्मभूमि सिरसौद गाँव राजघाट बाँध परियोजना में डूब क्षेत्र के अंतर्गत है और राष्ट्र हित में इस गाँव को जल समाधि लेनी है। इसी पृष्ठभूमि पर डूब उपन्यास का ताना बाना बुना गया है, जिसमें लेखक वीरेंद्र जैन काफ़ी सफल होते हैं और आदिवासी जीवन के विस्थापन की समस्या को प्रमुखता के साथ दिखाते हैं। राजेंद्र अवस्थी का उपन्यास जंगल जंगल के फूल, इसमें उपन्यासकार ने झिरिया, झालर, भूसरी, सिरहा, गायता, गंगी आदि अनेक जंगली फूलों के द्वारा बस्तर क्षेत्र के जनजीवन को पाठकों के सामने उजागर किया है और बस्तर में आदिवासी किस तरह से अपनी बाह्य रीति रिवाजों में फंसे हुए हैं, उसको भी दिखाने का प्रयास किया है। तेजिंदर का लिखित काला पादरी उपन्यास भी चर्चा में रहा। आदिवासी जीवन पर आधारित यह उपन्यास मध्य प्रदेश के सरगुजा के जंगली इलाके, जहाँ आदिम अंधेरे में घिरे महेशपुर गाँव है, उसको कथानक बनाया गया है। इस उपन्यास में आदिवासी जीवन की कई त्रासदियों और धर्मांतरण की समस्या को दिखाया गया है। इसमें आदिवासी संस्कृति एवं ईसाइयों द्वारा किए जाने वाले धर्मांतरण से उपजी उस जड़ विहीनता के दंश को निरूपित किया गया है, जो इस उपन्यास के नायक को रोजी रोटी तो देती है, किंतु उससे उसकी अस्मिता एवं आत्मसम्मान छीन लेती है। आदिवासी जीवन केंद्रित उपन्यासों में पुन्नी सिंह द्वारा रचित सहराना उपन्यास का ज़िक्र भी किया जा सकता है। इस उपन्यास में आदिवासी समाज की सहरिया नामक जाति को केंद्र बनाया गया है। इसमें सहरिया समाज की शोषित स्थिति, कष्ट, न्याय अन्याय को वैचारिक संघर्ष देने की कोशिश हुई है। साथ ही आदिवासी नायक सोमा है जो कि हिंसा या प्रतिशोध के स्तर पर अन्याय को खत्म करता है। इस उपन्यास में अंधेरे एवं प्रकाश का संघर्ष है, जिसमें पुलिस दरोगा अंगद राम सोमा का साथ देता है। तो ये सब बातें इसमें चित्रित हैं। इन महत्वपूर्ण उपन्यासों के अतिरिक्त भगवान दास मोरवाल का काला पहाड़ महत्वपूर्ण है। देश में बढ़ती सांप्रदायिकता की संवेदनाओं को उजागर करने वाली यह आदिवासी जीवन केंद्रित उपन्यास है।
विद्यासागर नौटियाल के भीम अकेला और सूरज सब दूर है। उपन्यास में भी कुमाऊं गढ़वाल की पहाड़ी जीवन के कटु यथार्थ को चित्रित किया गया है। श्रवण कुमार गोस्वामी कृत हस्तक्षेप में भी तकलीफों को झेलते हुए सतपुड़ा बुंदेलखंड पहाड़ियों को आश्रय स्थान बनाकर जीवन यापन करने वाले आदिवासियों के जीवन को केंद्र में रखकर इस उपन्यास को लिखा गया है। राकेश कुमार सिंह द्वारा रचित पठार का कोहरा उपन्यास भी आदिवासी जीवन के चित्र में महत्वपूर्ण है। झारखंड के मुंडा आदिवासियों के शोषण और जनचेतना को इसमें रेखांकित किया गया है। यह उपन्यास इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि यह झारखंड के आदिवासियों को ही नहीं, बल्कि देश के किसी भी कोने में बसे वनपुत्रों का जीवंत उपन्यास है। सोहन शर्मा के समरबंशी उपन्यास में भी नक्सलवादी नक्सलवादी विमर्श को उकेरा गया है और इसमें किस तरह से आदिवासी प्रभावित हो रहे हैं, इसको दिखाया गया है। प्रसिद्ध उपन्यासकार रणेंद्र के दो उपन्यास ग्लोबल गाँव के देवता और गायब होता देश, ये दोनों भी आदिवासी विमर्श की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। ग्लोबल गाँव के देवता में असुर जनजाति का दुख दर्द चित्रित है। इस उपन्यास में रणेंद्र ने असुर समुदाय की गाथा को पूरी प्रामाणिकता व संवेदनशीलता के साथ लिखा है। एक तरह से कहें कि यह उपन्यास असुर समुदाय के जीवन संघर्ष का जीवंत दस्तावेज़ है तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। उनका दूसरा उपन्यास गायब होता देश, उनके पहले उपन्यास की तरह ही विस्थापित होते, टूटते, बिखरते और लगातार गायब होते जा रहे आदिवासी समाज की समस्याओं की कहानी कहता है। गायब होता देश में मुंडा आदिवासियों के जीवन के दुख दर्द की कहानी को चित्रित किया गया है। विकास और विस्थापन के नाम पर आदिवासी किस तरह से प्रताड़ित होते हैं, यह इस उपन्यास के द्वारा बखूबी समझा जा सकता है। इतना ही नहीं, उपन्यासकार ने विस्थापित होकर शहरों की झुग्गियों में आ बसे आदिवासियों की त्रासदी को भी इस उपन्यास में सामने रखा है। साहित्यकार रणेंद्र ने गायब होता देश में मुंडा समाज का बारीकी से अध्ययन किया है और उनकी समस्याओं को गहराई से समझा है। इसलिए यह उपन्यास पूरी तरह से आदिवासी उपन्यास न होने के बावजूद आदिवासी समाज और आदिवासी विमर्श के लिए एक ज़रूरी रचना है और आदिवासी विमर्श के क्षेत्र में मील का पत्थर है। इस तरह से हम देख रहे हैं कि कई उपन्यासकार हुए जिन्होंने आदिवासी समुदाय की सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक, शैक्षणिक एवं सांस्कृतिक समस्याओं को बारीकी एवं सच्चाई के साथ निरूपित किया है। दरअसल प्रतिरोध अस्मितामूलक साहित्य की मुख्य विशेषता है।
आदिवासी विमर्श भी आदिवासी अस्मिता की पहचान, उसके अस्तित्व संबंधी संकटों और उसके खिलाफ जारी प्रतिरोध का साहित्य है। यह देश के मूल निवासियों के वंशजों के प्रति भेदभाव का विरोधी है। यह जल, जंगल, ज़मीन और जीवन की रक्षा के लिए आदिवासियों के आत्मनिर्णय के अधिकार की मांग करता है। हमने देखा उपन्यास के क्षेत्र में आदिवासी जीवन पर केंद्रित कई उपन्यास रचे गए हैं। कविता के क्षेत्र में उसकी अपेक्षा आदिवासी विमर्श ज़्यादा सक्रिय है। झारखंड के कवि अनुज लुगुन और जसिंता केरकेट्टा इस क्षेत्र में ज़्यादा सक्रिय हैं। समकालीन साहित्य में कविता, कहानी, उपन्यास कई क्षेत्रों में रचनाकार आदिवासी विमर्श में लेखन कर रहे हैं। फिर भी आज के दौर में आदिवासी विमर्श पर अभी बहुत कुछ लिखा जाना बाकी है। धन्यवाद।